तो इतने मैनों के इंदिजार के बाद finally नेक्सोन EV Max Electric Car इंडिया में लाँच हो गई है इस EV में Tata Company ने काफी सारे changes की हैं, इसकी pricing भी अब पहले से जादा बढ़ गई है नेक्सोन EV Max के बारे में आपको सारी information इस वीडियो में मिलने वाली है सबसे पहले बात करते हैं लुक की, तो लुक यहाँ पर इसका completely new है, अब यह पहले से भी जादा attractive लगती है यहाँ पर अब हमें 5B spoke diamond cut alloy wheels मिलते हैं और अब नेक्सोन EV इन तीन colors में available है सिर्फ बाहर से ही नहीं बलकि अंदर से भी यह car बदल गई है, इसका interior बिलकुल ही new है प्लस इसमें अब हमें ventilated seats मिलती है performance की बात करें तो पहले इसका PMSM motor 127 PS की power produce करता था लेकिन new नेक्सोन EV Max में हमें 143 PS की power मिलती है और अब torque भी यहाँ पर 250 Nm हो गया है पुराने नेक्सोन EV में हमें rear side में drum brakes मिलते थे लेकिन new नेक्सोन EV में 4 wheels में अब हमें disc brake मिलते है सबसे बड़ा change इसके battery pack में किया गया है यहाँ पर अब हमें 40.5 kWh की lithium man battery मिलती है जो की single charge में up to 437 km का range देती है और देखा जाए तो इतनी range एक EV के लिए बहुत है अब नेक्सोन EV में हमें charging time भी fast देखने को मिल रही है पहले नेक्सोन EV में हमें 3.3 kWh का charger मिलता था जो की 15-16 घंटे में नेक्सोन EV को full charge करता था वही नेक्सोन EV में हमें 7.2 kWh का charger मिलता है जो की सिर्फ 6.5 घंटे में ही कार को full charge कर देता है वही fast charging के साथ नेक्सोन EV में 56 मिनट में ही full charge हो जाती है यहाँ पर बैटरी बड़ी की गई है तो इसके चेसी को भी redesign किया गया है और अब यह पहले से भी जादा safe है वैसे भी Tata की कार है तो safe तो रहेगी ही कुछ अदर features की बात करें तो अब यहाँ पर हमें EBD, heel hold and heel assist और cruise control जैसे features मिलते हैं बागी mobile app connectivity का feature तो पहले भी मिलता था नेक्सोन EV Max 4 Vidiants में launch हुई है इसकी starting price है 17.74 lakh रुपीज वही top version के लिए इसकी price 19.24 lakh है बीच में नेक्सोन EV की price भी बड़ी थी और नेक्सोन EV के comparison में इस car की price 1.8 lakh रुपीज ज़ादा है जितने changes company ने इस car में किये हैं उसके हिसाब से इसकी price बहुत कम बढ़ी है warranty इसमें पहले जैसे ही है बैटरी और मोटर में हमें 8 साल या फिर 1.60,000 km की warranty मिलती है वहीं complete vehicle में 3 साल या फिर 1.25,000,000 km warranty मिलती है overall company ने इसमें जो changes किये हैं वो हमारी सोंच से भी ज़ादा बहतर है आपको नेक्सोन EV मैक्स कार कैसी लगी हमें नीचे comment section में जरूर बताईए अगर आपका इस कार के regarding कोई सवाल है तो आप नीचे comment section में पूछ सकते हैं आपको 100% आपके सवाल का जवाब मिलेगा अगर आपका interest electric vehicles में है तो इस चैनल को subscribe कीजिए मैं मिलता हूँ अब आपसे अपनी अगले वीडियो में